अपने मन को सहियम करके ठाकुर के चर्णारवुन्द में लगाया जाए इसका प्रकार श्री ठाकुर भी बता लेए थे और उसमें कहीं कि वविशेश। प्रकार की बैठक होनी चाहिए कैसे स्वास ली जाए कैस स्वास छोड़ी जाए आशन कैसे हो यह तो आप्रकार बताया है के पदमासन के ऊपर बैठक करके सीदे आशन के ऊपर बैठकše और श्वास और अपने जीवन का ब्यभार भी भोजद वगरे ये बड़ा संतने तो ये तो इसके बाद में अप्रवाद कह रहे हैं कि आदम सहीं को बनाने के लिए दूसरा फिर उपाय है संसार की असारता का विचार और संसार की ख्रवमता का विचार फिर ठाकुम में चित्र लगाने के लिए एक उपाय बताया कि सबसे पहरे नहीं ये वीचार करें कि मैं शरीर नहीं हूं शरीर मुझे भवत सेवा की दे मिला है अब यह जब विचार हो गया अब क्या करना चाहिए ध्यान कैसे किया जाए उसके लिए तो उसके लिए ये जो स्वप बताया है कि उनका आंगत्य रहन करके श्रीगोर्देव ने स्वप बताया है उस स्वप के साथ में ही कहीं अपने आपको जोड़ करके चले और अभ्यास दियान का अभ्यास अभ्यास करने का मतलब है कहीं नाम मैंने नाम जब करते हुए भी विराज माम तो रिपिटेट नी जो एक ठा ठाकुर जी का जो नाम है उसको रिसाइट करना उसको ठाकुर की नाम को गहन करना ये अभ्यास योग और नाम के द्वाराट्यों कि नामी आएंगे इसलिए नाम को बार-बार या तो अप्रव नाम ज्यानी है तो पड़ब लेगा और यदि भाकते है तो अपनी उपासना क अपना जो श्रूड पहें उस ठाकुर के नाम को गढान करते हैं को आप एक समश्य थी कि कि नाम और नामी इन दोनों को कहीं इन दोनों में संयोग नी हो पाता है नाम कुछ अलग है नामी अलग है अलग है नाम के सामने आई नहीं रहा है तो उसके लिए अभ्यास योग में ये कि नाम जब करते हुए भी विशेशू से शूशू में तो अपने जो उपास से सुन हैं अपने माथे जो विराजमान हैं उनका ही हम करते हुए विराजमान हो शिगुर्देव के द्वारा जो सुपधर अपने माथे उनका ही हम ध्यान करते हुए यह तो फिर थाकुन में इस तरहें से आत्मसंयम योग यहीं अध्याय का नाम है तो मन भगवान में नाम जब के द्वारा विशेशूप से केंद्रत होगा अब इसी प्रसंग में कह रहे हैं शनई शनई उप्रमेत बुद्ध्या ध्रति ग्रिहीत आया आत्मसंसं मनक्त्वा नकिंचित अपेचिंद्द्धे शनई शनई उप्रमेत धीरे-धीरे संसार के जो आकर्शन है उनसे अपने मन को हटाना अठीक है कहीं सुन्द संकीत आ रहा है आमिदों बजरा होता है कोई आया कोई रूप आया आया हो कोई जाने दों कोई बस्तु है रस है है तो ठीक है वो का उसकी बढ़ाई हो नहीं है कि अधार कुग तो इसको कहते हैं उपराम मने बिशय सामने हैं मुझें विश्यौ से हम कैसे अपने आपको डिटेच करें अपने आपको कैसे अलग करें यह उप्राम करने का प्रतन करना चाहिए तो शरी शरी उप्रमें के धीरे धीरे उप्रामिन को प्राप्त करें विश्यों है उनसे अपने मंद को पताए बुद्धिया जरते ग्रिशी है अगों मन को विश्यों से हाने का उपाई जो है वह दिन तो फिर मन हट जाएगा मन है सार्थी है इंद्री है घोड़े और मन है लगाम तो सार्थी के हाथ में यह लगाम है तो घोड़े यह दो घड़ नहीं जाएंगे यह करिका पता है अब बुद्धी से सदा विचार करना चाहिए कि कौशी चीज सत्य है कौशी चीज असत्य है कि यह सर्सत्त का विवेक यह बुद्धी यह बुद्धी यह ओगा सब्सक्राइब कौशी चीज सत्य कौशी चीज अनुद्ध में हैं और कौशी चीज खड़क अनुद्ध में कि यह विचार करके जो कि बाहर की बस्तु हैं मुल से चित्ता हटाना और ठाकों की चित्ता लगाना आत्म संस्थम मनकृत्वा है और अपने मन को सबकी आत्मा श्री प्रभू है उन श्री प्रभू में ही अपने मन को कहीं लगाना पड़ेगा आत्म संस्थम मनकृत्वा मन को आत्मा में ही इस्थित करना पड़ेगा नगींचित आपी चिंता ही और दूसरी बस्तों को कोई भी चिंता नों करें ध्यान यूग में भी अब जैसे ठाकुर का ध्यान कर रहे हैं उसमें शिर्श्रिमत भाव की तीका में इसी श्रूप को दिख करें कि जैसे ध्यान करें भगवा नाम करें नाम करते हुए सबसे पहले ध्यान के जैसे उनके चड़ू कि उनके परमसुंदर चरण हैं जो कबल के समान को मल है उनमें ध्यवज्वजरंपुष के चरण चिनन हैं ललों यूंकी बिखर रही है उपर का भाव नीला है उसमें नक जो है वो चंद्रमा या चंदन की बूद क समान वे दीख रही है अब यदि वो सुरू कहीं नक का सामने आने रहे चरण का संबने आ जाए तो यह नहीं कि हमको पूरा करना है ध्यांत तिसे वहां से चित्त को अठाएं यहां पर यह कहने है नकीचे नपीचिन इसका मितलम है कि जब चित्त लग गया है जहां लग गय लगेंगे जब हटेगा तो फिर चलो आगी चलो जब वहां से हो जाए चित्ति का विचारग्मा तो यह आपने मन को भगवान में लगाकर कि अपने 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 लगा रहा है मन में लगा रहे हैं यह नहीं कि कि उसे जरूरही यह नहीं कि पूर स्भल बियान किया जो अनीस कि रहरा श्री श्रावतलदेन धेव के जो मोल है उसका ध्यान करते हुए चलार उनके इड़ी गुल्फ पूरा हो जाए तो फिर आगे का फिर उतर करके घैट हुए जंगा पर आएंगी तो इस तरह से तो हां हां बिलकुल पंधियां किया है हां चंदाइब हां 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 तो है दनुष का चाल ऑगवाई तो है तो ठानुष का दनुष का चिंदू अगर्ण तो पूरी चरन का थेयान करें जितनी भी चरन से समध्य जितनी भी बस्तूं है उन सब करें अगर्ण चंदार्धाप कल शंत्र को आदा चंद्रमा कलस्य त्रकोल धनोशी एक शुन का चिंद्ध हैं खम भोश्पदम काई के ख़खोर का चंद्ध प्रोष्टि का मचली का चंद्ध शंक शंक्र चक्रपदी दक्षरपदीक पौन अश्टक अश्टकों स्वस्थिक हम वेदी यक्टी की वेदी कुंडल मक्षि मचली परवत की गुफा या परवत की शिकार कुंडल में कहां कंगरा है कहीं गुलाब का कुंडल है तो मस्षि कुंडल परवत दर्म प्रकार है कई शिख से नक्ता प्रकार है कभी ध्यान करने में नक्से शिख का प्रकार है नक्षे ऊपर जाएंगे कभी ऊपर से नीचे आएंगे बंध कतराह जो प्रकार है वह से नक्से तरा समस् outdoor यह यह मलता पराप्त करते हुए के पर मधिन वक्ति मैं अगम है कि इलिए है कि वहांख दोनीब निचे भी आसके नीचे चीपर जास तो तो चंदा हां अधिक स्रेष्ट जो है वो नक्से लेकर के फिर्म पर दिये दिए पर तो चंदा अर्धम कल शम त्रकोल धनशी खम खम बने एक शून का चिन शून का चिन एक जिरो अधिर। खम घोश्पदम गोला है वो आकाश का है और उसमें चारों और माने एक मीरी और लाल बोधारिया है अधिक हां उसके पुदेश परकाश ने में परदी नहीं है और खम वाने आकाश घो आकाश चिन है खम घोश्पदम मानिकाय का खुर्थ प्रोष्टकाम माने एक मचली शंखाम सब्वेद दक्षपदे पूराश्टकाम स्वस्तिक वेदी पुंडल मत्स्य परवद्दर्म धत्तिम सब्विंपदम तो यह जमूर जिरेखाम गुदम विब्रार महलें मिशन मां जामन का चिन्मन तूर जिरेखा इंका चिन्मन का ध्य प्रिखाम करते कि भिराई श्री व्र्ष्णु और क्रश्ण इंद्वरों की चरणले एक से थाए हैं जामन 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 है वो लंगती वो वव बेगन जैसे अर्थो जामन है जामन के फ़ल है चाहिए आउशिद ही है मन को शुद्ध करने वाली आउशिद है तो विब्राम हरूम यूशिद यह इंकने तो यहां पर नकिंचे तापिछ नता है इत्माने ए व्लग रहा है वहां पर लगेरे नहीं ओप्रोफ अफ्सक्री के श ही Japan यहां जो रह говоря तो पिर मं भश्म हो जाएगा मन भश्म कर जाएगा है उब मर्श्म हो जाएगा तो three tel यह श्簡े शने-शनी उप्रमिट जल्दवाजी निसे दिन करे विश्यों से उदासी दिये-दिरो Then कि शने कंθη、शने такие पंथा, शने पलवत लगनम। श्री शंक्तिाचार में और बाद कि कि एक आएक मेरा करने ने करनाना चाहिए शने फंथा र continental crave चलते रो तो डोड़न चलते चलते रास्ता भी पार हुए बाहरह आता है तो इसा जबीवा तो यहां पर यह कही है कि शनई उप्रव में धीरे विश्यों से आउती वी चला जाए उम्में उनकी मांदरा खटाता जाए और आत्मसंद सम्मनक्रत्वा है कि अब ने हटात किसी बस्तू का त्यार करने पर उसने चेंटों और भी जाना आएगा जाना इसे उनकी साथ अविचार करते मन को हताए यह जाए पार्श्यों काई भी पार्श्यों क्रप्वें तो सच्चतार्णद पल्पुन विश्यों उनमें ही लगा करके विराई मांदरा सम्मेक प्रकार से इस्थित करें श्री प्रभू सम्में विद्दिमान है इसलिए यह वी विचार करना कि जिस बस्तु को जितना आदर देना है उतना आदर देती वह भी हम विराई मांदें नकिंचे तापिछ चिंत यह संसार का चिंतन नहीं करें परमात्मा सब्जुक्त सब्जुक्त विद्दिमान हैं यह विचार करते हुए संसार का भी चिंतन नहीं करें और जहां चित्र लग रहा है वहां उतने मैं चित्र लगाते हुए विराई मांदें यह ध्यान को लेकर यह अद्बुत बात है कहीं थी यह मन को बश्यूट कर दें कि ध्यान दो प्रकार का है एक मन को एकांग करना और एक विवेक के द्वारा मन को विश्वों से अलग करना दोनी प्रकार है समाधी के दोनों सासा चलाएंगे पहले विश्वों से हट चित्त को अटाएंगे और फिर मन को एक जिगे ही लगाएंगे ठाकुन में ही केंदित करके लगाती है विराई मांदें कि अभी निवेदा की थी उसी बात को फिर से कह रहे हैं कि यह तो अन्ष्ण मसरम ततस तता नियम में ही तत आत्मन नियव वश्ण लएद नएद यतो यतो निश्चारती अमन जहां जहां से मिश्चारती मनें मिचल करना चाहता है एक जिगे बैटके चलो घुम्याइं तो यह मन्द जो मिश्वों की और जहां-जहां जाता है उसे यह कहा जाए कि अरि भी यह क्या रखा है तो लोटके आजा यह जो फिर जो राशिक जन है उन्होंने भी ये कहा कि नहीं अब इधा उदर भटकने से कोई लाब नहीं है तो फिर ये भी कह दिया भाई गूम लिए बहुत गूम ले अब गूमना फिरना भी बन करो है क्योंकि यह तीजिए आत्रा परिश्रम केवल मने रहें तीर तीए आत्रा भी केवल परिश्रम है पादा भटगने कोई मतलब ने हैं तो यतो यतो निश्चरते मना चंचल असरम मन चंचल है और अस्तिर है वो जहाँ जहाँ निश्चरति मने आकर्शत हो करके चलता है जहाँ जहाँ तको तको नियम में तक वहां वहां से मन को रोको और आत्मनी एव बश्म लहें और आत्मनी माने परमात्मा में ही उस मन को लगाना चाहिए कि मैंने इसी को कहते हैं दिद्ध्यासन माने एक बस्तू का बार बार ध्यान करना और यदि कहीं दूसरी जिए है तो वहां से प्रतियाहार करना प्रतियाहार करके दिद्ध्यासन करना प्रतियाहार माने मन जो बाहर की तरफ जा रहा है उसको लोटाया जाए और दिद्ध्यासन का मतलब है कि एक ही बस्तू में चित्त को बारबाल लगाया चाहिए तो परमात्मा में मंद को लगाने का एक उपाय तो यह है कि सबसे पहले पृतिहार करें मने विश्यों से अपनी चित्व को हटाएं फिर दूसरा यह कि सब बस्तुओं में भगवान का दर्शन कर दें लग जाएं सामने बस्तुओं ते दीखेंगे आख बंकरके तो कब तक बैठेंगे ऐसा भी नहीं हो सकता है तो जो बस्तुओं उमें ठाकुल की मैमा का दर्शन करने लग जाएं तो पहरा तरीका वगवा प्रत्या 6 मन विश्यों में जाते हुए अपने मन को लोटाना दूसा एक तरीका हुआ मन को एकार करने का कि सम्में भरवान दिमान है उनकी माधुरी का या उनके महिमा का दर्शन करना या धारना करना भवस्वरुप का ही सम्मेध्यां धारना करना और तीसरी बात है कि जब ध्यान करने में विश्यों की और चित्र जा रहा है उससे मैं साधर को यह विचार करना चाहिए अरे यह पूरा करकट है इसको पुरानी संस्कार जो है ne 1 बाहर निकलना चाहाँ न हो इसको या बाहर निकल लुए है कंवीन गध मैं पर निकल जाने तो इनको रहाने से मत्लब नहीं है बल्कि इनको निकाल देने का प्रेष् boa करना चाहिए प्या2 आप इसमा सथ आध्त जब प्रमात्मा में अर भ्यास करता है Сब्साब्स करते याद आते हैं में इसा साथ खबा जाता है किस में सप पर खबड़ाना नीं चाहिए कि सादक को यह समझना चाहिए कि अब मैंने परमात्मा को अपना उद्देश्य बनाया है इसलिए संसार के चिंतन रूप में भीतर जो कूला कच्रा था वो अब बाहर निकल लाए अब यह निकल लाए तो इसको निकाल करके बाहर ही रहने रूप तो बारा भीतर नहीं बिसने कि ऐसा प्रत्न करता चाहिए और कई भगवान के साथ में समझ जोड़ने का प्रत्नी भी करता चाहिए तो यहां पर तीन बाते बताएं पहले विश्यों से अपने चित्व को हटाना है उसको कहते हैं प्रत्याहाद फिर विश्यों सामने आएंगे आएंगे हटाने पर भी तो उन में ध़गवस्वरूप का डर्शन कर देना जैसे और इसको कहते हैं धाणना प्रत्याहार की बात में धाणना धाणना का मतलब है कि दृश्यमान बस्त्मों में कहीं भगवान के स्वरूप का ही ध्यान करने का प् करते हुए यदि विशय आ रहे हैं तो उस समय इस बात का अभ्यास करने का प्रत्त करना चाहिए कि पूला करकट है करकट है बाहर निकल गया है तो आ रहा है तो आप बहर निकल जाब तो बार मेरे पास में आने की जिवत में और श्री प्रभू में ही एक मात्र अपने चित्त को फिर लगाने का प्रत्न करना मैं भगवान का हूँ यह दख कि मैं भगवान का हूँ भगवान के दिए हूँ मैं जगत के दिए नहीं हूँ मैं शरीर नहीं हूँ शरीर बेरा नहीं है मैं शरीर के लिए नहीं हूँ इसके विशे मेरी नहीं है इनको हटाने का प्रत्न करना मैं यह साधर को इन सब चीजों को हटाने का प्रत्न करने चाहिए एक बढ़ी बात कह रहे है यह तो अच्छे स्वेम योगी रहे राम शुक्ताशी यह कह रहे है कि ध्यान करते समय कभी कभी संकल पर विकल्प आ जाती है तो क्या करना चाहिए बोले अरंग बरंग स्वाहा ऐसा कह कर क्यों करते हैं जैसे यह कह रहे हैं ध्यान करते समय कभी कभी संकल्प विकल्प आ जाती है तो यह बोल देना चाहिए कि अरंग बरंग स्वाहा अरंग बरंग स्वाहा अरंग बरंग स्वाहा माने जो फालतु की चीज़े आई है वो भास्म हो जाए ऐसा कहकर उनको दूर कर देना चाहिए अधार जितने भी संकल्प में विकल्प हैं उन संकल्प में विकल्प कोई भास्म कर दिया ना चाहिए अधिर एक उपाई यह बताया कि सामने देखते हुए पलकों को कुछ देश शीकृता से जपकाए एक दो बार पलक जपकाए तो फिर नीद भी तुरी कम पलकों को जपकाने का यह कि रोनी उपाई बताया है यह करें सामने देखते हुए पलकों को कुछ देशे वार्वा शीकृता से जपकाए लें है तो पलक जपकाने से बाहर का दिश्च चटता है ऐसे संकल्विकल्प भी कटने का यह पाय है कि पलक बार भार जपकाने से यह कह रहे हैं इंका इका नवह को को जरूंबा कि पलकों कुबावाय अच्छों का जपकाने से संक्ड ब्योकल को दूर को जाते हैं कि मैं संक्र ब्योकल के यो क्रम है और नुट जाएंगा कि अतो बास सही ऑफ बास सहु है यह कुछ तोटका बतका रहे हैं संगो मने एक जैसे चीक आते समय और स्वास को रोकते समय हमारा विचार का करम तूप जाता है यह भी तरीका है कि स्वास को यह रोके कि प्राविम करेंगे तो जितने प्राविम करेंगे होती है हमारा विचार का जो करम है वो टूट जाए तो यह कहीं बुरी जग है ध्यान जा रहा है बुरी चीज का विस्वास को रूख लए तो फिर वो बुरा दृष्ष्य जो सामने दीक रहा है वो अब लुट है ऐसे चीक के समय और जमाई लेते समय हम कहीं सोच नहीं सकते हैं यह दो कीजिक तो इनों दो थीह नूपाइब भार बार आंखों को जपकाना इसी तरह से स्वास को रूखने से शिख जो चिंतन के करम है वो अब तो तो गो कि प्राइब करने से प्राइब करने से फिर वह क्रम रोग जाए कि मारें चिंदक का यूग करने हैं भूज़ी कि प्रेंग जी कह रहे हैं कि नासका से स्वास को दो-तीर बार जोर से बाहर निकाले अब फिर अंत में जोर से पूरे सास को बाहर निकाल निकाल कर भाहरी रोग जितनी देर स्वास रोक सके उतनी देर रोगें और फिर स्वास लेती हुए स्वावार्य सास नेने की स्थिति में आ जाने कि ऐसा करने से संक्र प्रायाम करके कही स्वास को रोपने से संक्राइब करके स्वास को भीतर भर करके स्वास को रोपना यह पूरका करम हुआ कभी स्वास को बाहर लगाल करके भी कही रोपने का यह प्रति किया जाए तो यह संक्र भीकल पर रोप जाए हाँ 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 तो प्रायम है तो प्रायम में स्वास को भी जितियो भी उसे दुगने समय तक उसको रोकने का प्रतिन किया जितना लेने में समय लगा उससे दुगने समय तक उसको रोकने का प्रतिन किया फिर उसी करम से उतने ही करम से स्वास को छोड़ा उतना ही समय लगा तो और ऐसे स्वास छोड़ने के बाद में फिर स्वास दुवारा नहीं लिए और रोक कर एंँनुंप बताने का प्राइत किया है पहला इन्योंने gy歡迎 बताया है परमात्मा में लगाने की युपति लें कि पहला उपाई यह बताया कि जो व्यक्ति खटना परिस्ति इन इस ददेने के आगध करा कुछार से उन्दी जारpiece तो एक तो भिवेग से उसको हटाना चाहिए पहला है ये कि मद जा यहां हुआ है और भी परमाप्मा की स्वरूजा करें जैसे घंगाजी में कि क्षा चाहिए तो गाइन पर परमात्मा है कि चुड़ी आ गई तो उसमें परमात्मा है यह धार्णा करने से काम चलिया तीसरा एक उपाइब बताया कि जो बुरे विचार यह कहीं आ रहे हैं तो यह विचार करना कि यह निकल ले हैं तो निकल जाने तो पर तो गुस्ने नहीं होगा बापस कि यह प्रयास करके उन विचारों तो एक बाद निकल के उन निकल जाना हाट चलो दूर अटो उनको बेवें के द्वारा फिर वापस निकुस्ने नहीं पर फिर चोथा एक उपाई उन्होंने यह बताया कि यदि और कुछ भी चीज अलंग बलंग आ रही है तो फिर यह कहेग कर दिया कि यह विचार करना पड़ेगा एक उपाई यह बताया कि यह विचार करें कि मैं देह नहीं हूं मैं देह का नहीं हूं देह के लिए नहीं हूं देह मेरा नहीं हूँ, इन तीन चीज का विचार करते हुए, यह विराज मानों, तीन बाकी, मैं देह नहीं हूँ, देह मेरा नहीं है, मैं देह के लिए नहीं हूँ, यह तीन चीज का विचार करते हुए, तो ध्यान लग जाएगा, और ध्यान लगने में, फिर एक ये कि नासका से दो तीर बार स्वास को बाहर निकाले और स्वास को बाहर निकाल करके जटके से निकाल करके कहीं रूप दे तो मन उससे भी मन फिर से इस सिर्व करके विराई मान होगा ये कुछ योग की छोटी सी प्रक्रियाएं बताई प्रयों करने से पता लगेगा कैसे ठीक है के नहीं कितना फली भूत होती है पर तो ठीक है कि दो तीन बार जली जली मेत्रों को छपकाना जोर से एसा करके स्वास को एसा करने से फिर वो जो विचार का करम है वो विचार का करम कहीं पूच जाए यह तो यह कपालवार्ती जैसे है तो वो उसे कहीं विचार का करम विश्यों से चुप करके कहीं स्वास्तों करके बराएं तो यह उच्छ सांता स्वाश्य उपाय है कि था यतो यतो निश्चरती मनस चंचर मस्तिरम ततस्तस नियम्मी तक आत्मन नेव बश्म लएगा जहां जहां से मन निश्चरती मने जाना चाहता है चंचन अस्थिर होकर के यदि दूश्य के जाना चाहता ही है तो वहां वहां से भी नियम्मेतत इसको रोकर के आत्मन यह बश्म लेगे जहां उसका चित्र लग रहा है वहां पर ही वो लगाएं फिर जब साधन इस्मान करना पूरा हो जाएं तब फिर आगे के अंग का ध् ऊपिशांत अपिशितप्चिनत ही जब फापर मिशम उबेंगे म्योगें विल्चरह जा अधव है क्लमशन स्थी मंस्य में और श्थोगों की वे शक्ति हो गई है और प्रस्थां जिसका मन्त सब्थान मिर्मल हो गया है एसे ब्रमुमुतम ब्रमु बन बने योगी को विश्चित रूप से उत्तम सुक्की प्राप्ति लुकी तो प्रशांत मनसम जिसका मन शांत हो गया है एसे योगी को सुख्की प्राप्ति होती है उपहित शांत रिसम गजयोगों पमोगों जिसके शांत हो गए है ब्रमुत पाकल में वह ब्रमुत हो गया है मने उसने सरवत ब्रुत का दर्शन है उन मिलाकर के जो मन को एक एक अग करने के उपाई बताए उनमें तीन उपाई तो भुख्ष है एक तो यह विचार करना कि मैं शरीर नहीं हूं शरीर मेरा नहीं है मैं शरीर के लिए नहीं हूं पहला यह उपाई दूसी बात यह कि यह यह विचार आ रहे हैं यह विचार मेरे मन की पूरी बासना के कारण आ har다가 वर यह नखल लहे हैं तो इनको अब मैं द्याग कर नहीं है तो इनकल करके ही इनको मैं त्याग करते है यह दूसरे मिचार तीसरी बात ये कि सर्वत्य परमात्मा विद्यमान हैं इसलिए मुझे इनके रूप का दर्शन नहीं करना है इन में छिपे हुए मूल रूप परमात्मा का दर्शन करना है ये तीन उपाइद को गीत रही है जिपे दिश्यमान वूप जो बस्तू है उसकी असार्ता का विचार अपने मन को विश्यों से लोटा करके सत्य पदार्थ में लगाने का प्रहत्न और जो विचार आए हैं उनको कहीं विवेक द्वारा समाप्त करते हैं ये तीन चीज़ तो वैसे हैं और फिर चित्वों एका करने का जो उपाय है वो यह है स्वांस को रोपने का प्रहत्न करना स्वांस को निकाल करके फिर पूरक करने का प्रहत्न करना तो उन्हें कुमब करने का प्रहत्न करना स्वांस को निकालने के बाद में कुमब करने का प्रहत्न करना तो इससे भी विचार रोगेगा और पलक पर को बार बार झाकाकर के पर आंक को बंद करना या सुसांस को करें करते से से चुछ करने करने का पने कर ना इसने बिचार का क्रम है विचार का करम कहीं दूर पिज एक आप कि तो तीन चीज वीतर के तुन फिन जिए बाहर की कि यह सकते हुचेश Jennifer बाहर की तीन चीज तो वीतर की तीन चीज यह शों से चित्त को हटाना है मैं शरीर का नहीं हूं औ 상व साँ तो यह तो यह तो निश्चरती जहां जहां मन जाने का प्रत्र कर रहा है एक तो वहां से रोकना है क्योंकि यह असद बस्तूओं में तू जा रहा है पर दूसरी बात यह है कि असद बस्तूओं में तू यह जाना ही है तो इनके बाहरी रूप को मत देख इन में भगवान के सुरूप को देख और तीसरी बात यह कि जो बुरे विचार आई हैं उन सारी विचारों को हम कहीं बाहर निकालने उनको स्वाह करने उनको दुबारा विचार करते हुए कि यह असद बस्तू है और यह सदार टेके और फिर सलता से माने जो योग की जो कुछ तोटका है तो योग के तोटकाउं को भी करते हुए विराजमान जैसे स्वास को जटके के साथ में कहीं छोड़ना पल्कों को दो तीम बार बंद करना या स्वास को कहीं रोखने का प्रेत करना तो जितनी देर हम प्रायम करेंगे रोखेंगे उतनी देर हमारा विचार का करम बूट जाए तो ठाक और मिचत लगाते हुए जिसके सारे पाप नश्त हो गए है रजयोगों शांत हो गया है प्रिशांत मन हो गया है ऐसा ब्रम भूत बने वह योगी उसको सुख की प्राप्ति होती है जिसने अपने मन को बश्मे कल दिया उसको यह सुख की प्राप्ति होती है रजोगुल तमुगुल की बृतियों से कहीं प्रमाद की प्राप्ति होगी कि तमुगुल के द्वारा अंधकार आएगा प्रमाद आएगा भोग आएगा रजोगुल जोए उनकी द्वारा दो प्रुवती ऑश्छांति इस प्रहार विब रहे तोख्त बृत्तियों को प्रशांत करना है और आप Nochल करके शांत सुचत रहे होग करना है कि मन के अभ्यास से मन पी एक सिती है से जो जाए कि मन शांगे इसको प्रशांद करें इसको प्रशांद है कि युनियन ने वसको तामाँ योगी बिकर्ट के मिल मेश्चा विल कर दो आत्या वसको प्रशांद कर दोफे लोगी बिकर्मिय उसको झाएक कि निचे आप में आपको वह ब्लागां किकाए रागंप Cathenitect M जो कि तुरल करेंगे में एक हम आपर को में आ जिला शुन हैका इस्कामरा पर आप होजसे तुक की तुկहां कि देकान का ल Powder घंग की प्रआप्ति हुजाएगी तकता यह जिङानी जन कहते हैं कि बर्मे को कहीं बहार से नहीं प्रआप्त्र करना को भर्मे तो विद्व्द्यमान सरवत्र है कि अधर कुपाधी को दूर करना है कि उपाधी दूर होंगे तो चिनमे सुपक can जो आवरन है, आवरन दूर होने उपर चिनमे स्वरुब का अपनिया प्रकाशन हो जागा, यह कहने गजहेंगे है। हमारा जो साधन है वो यह होना चाहिए कि उपाधी को हम कितना दूप करें। ब्रमी के उपर जो आवरण आगया है उस आवरण को हम कितना दूप कर जो उसका बास्तिमिक सुनुप है वो तो सर्विदा बिराजमान है जैसे कोई सफेद पेपर वेट वो लाल मखवल के उपर रखा है तो वो लाल निंका धिकरा है उसमें लाल रही है नहीं अब यह कपड को हटा दिया जाएगा है तो उसका बास्तिमिक सफेद रंग चंकिला रंग अपने आप सामने आ जाए नहीं तो वो लाल लाल निंका जब तक डिबिया के चारों वो घराव को आए डिबी के भीतर है तब तक बुद्धिकर आए जिए डिबिया को हटा दिया जाए लाल मख चुन कर आए वह कहीं कि उसको दूर करते है रही है हिसकार चुट योगी चिफ्ठ कल्म श्बाप रही हिआ कर दिप होने का मतलब है कि तंभुल रही तो गया और रयोगह से वा रही को कर बिराईमान हैं तो रजूंत पामगुण से रही को कर योगी यह विराईमान है तो उसमीं जो सप्त्रों लेखे द्वारा वह अपने सुल्ग को पहचान दें बहफ़ी के द्वारा प्रभावान की मधुरम का में हासवार नहीं योगी को ये तो प्रत्न करना चाहिए युणिया नेव माने सब्सक्राइब उसे प्रत्न करना चाहिए प्रत्न करना है कि जो कारे कोटी का अहम है कारे कोटी का अहम उसका धूर हो जाए कारे कोटी के आहम को दूर हो करके वहाँ मैं पने के सब्सकार से दूर हो जाए तो यह सुखेन प्रमस्पर्शम अत्यंतम सुखमश्णुते यह वह यह विचार करें कि मैं शरीर नहीं हूं मैं शरीर से बिन्द हूं और प्रमात्मा सच्च आनंद है यह दुश्यमान यह सुख दीक रहा है यह उसकी माय शक्की के कारण है ऐसा इस विचार करें तो यही ब्रम का संस्पर्श करना है तो ब्रम को पैदा नहीं करना है ब्रम के उपर आई हुई उपाधियों को खटाना है आत्मा को पैदा नहीं करना है आत्मा के उपर आई हुई उपाधियों को दूर करना है कि यही ब्रम का ध्यान करना है तत्ता मन में ब्रम नहीं आएगा जैसे यह का जाता है कि मन के द्वारा ब्रम का चिंतन करो तो यहां पर एक प्रश्णु गुए कि मन तो बहुत चोटा है ब्रम बहुत बड़ा है कि और ब्रम मन में कैसे आसकता है तो इसका उत्तर यहीं है कि मन के द्वारा चिंतन करने का यहां चाहित उपाधियों का नराश करने पर ब्यापक बन जाएगा यही ब्रमका निहां करना कोट अ किलो कि दूर करना यिद कर द्लाइब인도 ओ तो में चुन में इलिए उंके द्वारा प्रवाण के महुंद स्मर्ण किया जो एक्ष़ते योग योग दिर्भुकतात्मा तो सार्व भूतस्तम आत्मानम सार्व भूताने चात्मनी एक्ष़ते योग योगतात्मा सारवक्त्य समधर्शना सार्व्भूतस्थम आत्मान। सार्वत्र सब्जग है समदर्शन हैं जो भगवान के स्वरूप का ही दर्शन करता है ऐसा योग युक्तात्मा ध्यान योग से युक्ति व्यक्ति आत्मानमाने अपने स्वरूप को सर्व्भूतस्थम इक्षते संपूर्ण प्राणियों में इस्थित देखता है और सर्व्भूतानी आत्मनी सवी भूतों को अपने में के अज़ास का करते हैं इक्षते योग योग अत्मा सर्वत्र समदर्शन है कि यह विचार करना चाहिए कि सर्वत्र सच्चराधन पर्मात्माई विराजमान हैं जैसे खिलोने को नाम भले दे दिया गया है चीवी के खिलोने को पार्त उसके भीतर बाहर सर्वत्र चीवी ही विराजमान है खान ही विराजमान है जैसे दोहा ही सर्वत्र विराजमान है जैसे बिट्टी ही बरतर में सर्वत्र विराजमान है जैसे सोना ही पृत्यक आभुशन में विराजमान है एसे ही योग युक्त आत्मा सर्वत्र समदर्शना एक योग युक्त व्यक्ति सर्वत्र भगवान का ही दर्शन करेगा उपादान कारण भगवान है उनका दर्शन करेगा ईक उपाई हुगा कि मून उपादान कारण के में भगवान ही विराजमान है ऐसा भिचाग करना चाहेगा से भगवान की वाया शक्तिकर उपादन कारण के में के विराजमान है तो कहला है य जा है कि भगवान Дी seríaad तो निश्कष तो यह है कि अंतर्यामी है भगवान उपादान कारण है माया और माया क्योंकि स्वतंद्र नहीं है भगवान के अधीन है इसलिए भगवान ही उपादान कारण है इस तरह से अविन्दमित्यों पादा धिवान ही है कि सेर्जी के पासमें बहुत सारी चीजें हैं उनके पास में सोमा भी है उनके पास में प्लास्टिक भी है उनके पास में मिट्टी भी है अब सिर्जी की इच्छा है कि वे मिट्टी के गिलास में पानी पी है कि प्लास्टिक के गिलास में कभी पानी पी सकते हैं कभी काच के गिलास में और कभी वे चाली के गिलास में पान अपने देजिद्धाम में श्रिवाइटॅैत्ध धाम में धो भुक एभुनलावण धाम ने सवनुपशक्ति के द्वारा अपनी सारी वस्वफ प्रकर कर रही से लेह सोन जोने के अप्रश रेख में रहे लिए कभी सवर्वचक्ति कही ठा हुआ के पर बरतन कर रहे हैं तो स्वार्ग का प्रोग कर रहे हैं तो जगत कर रहे हैं तो जगत की रचना वे माईग बस्तों के द्वारा करती हुए विराई मांग हो रहे हैं तो यह पारंतो जो बिट्री का प्रतन है वो भी सेड़ जी का ही कहलाएगा वो भी सेड़ जी कहलाएगा तो शक्ति को नहीं कहलाएगा वो मालक का ही कहलाएगा ऐसे शक्ति की सारी क्रियाएं मालक की क्रियाएं यह कहलाएगा यह इस तरह तो सर्व भूता सम आत्माना भगवान सब के भीतर विराजमान है और सर्व भूता ने चात्मा दिन तो कभी वे अपनी स्वप्ष्टि बिहार करते हैं कभी माया शक्ति के बीच में अंतरियामी होकर अंतरियामी Native bubble giant सोनुप शक्ति में जानी हैं और यहां पर ब्हांठ आत्रियामी उपर के लिए यहां पर केवल अंतरियामी है सव्प्षक्ति में अंतरियामी वह व मके शिद्गो लोग में क्रिड़ा कर रहा हुए गो मों कि सारी भस्तोंब भंग्मांन की स्व रूप इस रूप अलग से बिरा बिराई वा जबं कि घम अब मंगे जहां कि जगत को आ 22ए जैसे कुभ्हार ने जकत को बनाया कही सुनहीज से गिलास बना जका unit से इसको आत्मक माया से बनातों सब के मालिक शीक्षी और अंतरियामी होकर के भी विराईमान है गोलोग में साक्षात विराईमान है यहां पर अंतरियामी नहीं होती तो बस्ते सामने नहीं तो यह हुआ सर्वत्य संदर्शिन है अब योग युकतात्मा युग युकतात्मा का तात्पर है कि वो ही साधक ने धियान योग के द्वारा सबसे पहले विचार किया कि संसारों पास से नहीं है तो कि संसार बिनाश्रील है और संशाल परणामी है फिर सबके भीतर भगबान विद्दिमान है यह दूसरा विचार किया अंतर यामी रूप में पर तीसरा विचार यह किया कि यह शरीद मुझे एक साधन के रूप में मिला है इससे मैं शरीर नहीं हूँ अब यदि मेरा मन यदि कही विश्व में जा रहा है तो मैं उसको वहां से लोटाओंगा लोटाने के लिए फिर कोई सरल सरल से उपाई जो है तोटका के उपाई ऐसे भी करते हुए बिराजमान है सर भूतस्तम आत्मानम प्राणियों में आत्मा को ही में व्याप्त देखेगा तो सर भूतम आत्मा समय मने मैं ही सब मैं मने भगवान वहीं सब के भीतर विद्यमान हो करके विराजमान है और सर भूताने चात्मनी अब स्वपन में वहीं विचार कर सकता है कि सारा जगत मेरे भीतर है जैसे स्वपन में बाहर की कोई चीज नहीं है पर तो वह भीतर दीख रहा है ऐसे ही श्ली भगवान वे भी जगत में सरवत्र व्याप्त के विराजमान है स्वपन में प्राणियों को अपने आदर कर देखा अधा सच्चिरानल स्रोग के भीतर ही सब कुछ भगवान के भीतर ही पिराजमान है जितनी भी बस्तूं है वे प्रकाश के कारण ही दीख रही है तो जैसे प्रकाश सम्में विद्यमान है ऐसे प्राणी भगवान भी सम्में विराजमान है कि इसमकाव चैने का तात्तर है कि प्राणियों में तो अपनी सत्ता है पर अपने में प्राणियों की सत्ता है है कि कारण है सुन्तों सभा एख रहने वादा है प्राणी उत्वनादलस्टर adapter है बार्द शरीर मुट मmernशे तो सब के भीतर आत्मा को देखना इसका मतलब है कि अत्मा जब तक सब के भीतर है तक वुबस्त कर रही है और अपने भी सब को देखना इसका मतलब है कि आत्मा ही सबके सामने व्यागत होकर के विराईमान हैं और सारी बस्तुमें आत्मा का आश्र लेकर के विराईमान है इसका एक छोटा सा आभास हमको स्वप्ण में हो जाता है कि सारा जगत हमारे इसरा आए तो है प्रतार रा एक जाएगा जब धीत आए तो भगवान गीते है अनुद्य और अग्जाय सबके विराई बित्दिमान है क्योंकि जब तक आत्मा का संपर्प उसके साथ में है तक वो बस्तुम काम कर रही है इसके बाद के वो बस्तुम काम करना बंद करते हैं तो पूरे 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 प्रसंग में कहीं यही बात पूरे अध्या में चल लगी है कि लाना है तीन चीज का विशेशुप से विचार करना है कि मैं शरीर के लिए नहीं हूँ यह जगत विनाशील है और शरीर मुझे भगवत सेवा के लिए प्राप्त हुआ है यह तो बूल बस्तु और इनके अत्रित जो बस्तु हैं वो सारी बस्तु हैं कहीं परवर्तन्शीन होकर के विराजमान हैं और उनसे चित्त को हटा करके जो एनके तीनों चारों इसलोकों का फूल विश्कर्श संसार की असार्था का विचार संसार मुझे साधन के की मिला है यह चैब्रास्वनुद नहीं हूं और में इस शरीर का संसारAh Chat भगवत सेवा के लिए रही प्रयोक यह मूल पीम्रम कि नहीं संसार असार है में सहरीर नहीं हूं और शरीर का उप्योग मुझे भगवत सेवा के लिए करना है यह तीन चीज का यह विचार हो जाएक पस तीन चीज फिर से तीन चीज संसार असार है मैं शरीर नहीं हूँ शरीर मुझे भगव सेवा के लिए मिला है तीन चीज का विचार करके करने से व्यक्ति को संपूर कर जार के प्रक्ति हो जाएगी यह है आत्मसयम योग फिर और सब तो तोटका जैसी चीज़े हैं तो जब करने से कहीं एक अधर का प्रम का प्राप्ति तो करना ने बर्म तो पहले से है कि उल्ग उपाद ही हट जाएगी बिल्कुत तिन तीन चीज से हटे पंदू मुझे शरीर का उप्यों करना है यह उप्यों कैसे करने उसके लिए भक्ति लगने पड़े और उसके लिए नाम को नाम भक्ति और भक्ति के साधर नवदा बख्ता यह इनको मिकरना परने के लिए इसाद गया संसार जीए वो संसार नहीं है संसार मुक्ष बस्तू नहीं है यह बिनाशील है और मैं संसार नहीं है इसको बिचार कर तुम्हुंचे उपका ग्राइन कुम्हुंदावन विहारी लालकी है निताइगों नख्रीमुदाइगों